नमस्कार, मैं हूं आपके साथ साक्षी और आप देख रहे हैं next nine life. Shraddha Walkar case में आरोपी aftab poonawalla को लेकर एक नई बात सामने आ रही है। aftab के बयानों की सच्चाई जानने के लिए हाल ही में narco test किया गया था। सूत्रों के मुताबिक aftab poonawalla ने narco test में डॉक्टरों और साइकोलॉजिस्ट को चकमा दे दिया। आशंका जताई जा रही है कि aftab poonawalla ने पहले से ही सवालों के जवाब रट रखे थे और नशे की स्थिति में भी उनके जवाब देने का रिहर्सल कर लिया गया था। सूत्रों के मुताबिक narco test के बाद तिहाड़ जेल ले जाते समय aftab ने एक पुलिसकर्मी को बताया कि ड्रग एडिक्शन की वजह से इस समय बुरी हालत में है। aftab ने पुलिस को बताया कि वह दिल्ली में नया था और उसे सही से याद नहीं है कि उसने श्रद्धा के शरीर के हिस्सों को कहाँ फेंका। उसे सिर्फ अपने घर के पास यानी मेहरौली के जंगलों वाली जगह ही याद है। उसने कहा कि उसने अपने फोन समुद्र में फेंक दिया था और वह दोनों मुंबई से दिल्ली शिफ्ट हो गए थे। narco test के बाद जब फॉरेंसिक एक्सपर्ट और डॉक्टर्स ने aftab का चेकअप किया तो पता चला कि वह पूरी तरह ठीक था। आपको बता दें कि narco test करने से पहले एक ट्रुथ सीरम इंजेक्शन दिया जाता है। इसका असर शरीर पर होने की वजह से इंसान झूठ नहीं बोल पाता और ज्यादातर मामलों में सच उगल देता है। सूत्रों के मुताबिक narco test और टेस्ट के बाद जेल में किए गए चेकअप के दौरान aftab ने एक एस जैसे ही जवाब दिए। ऐसे में कहा जा रहा है कि हो सकता है कि aftab ने अपने जवाब अच्छे से तैयार किए हों। यही वजह है कि इस बार वह एक जैसे ही जवाब देता रहा। पुलिस का कहना है कि उनकी जांच लगभग पूरी हो गई है, अब फॉरेंसिक रिपोर्ट का इंतजार है। यह रिपोर्ट श्रद्धा के हड्डियों और aftab के बाथरूम और चिकन किचन की है। अगले तीन चार दिन में फॉरेंसिक रिपोर्ट और हफ्ते भर में डी एन ए रिपोर्ट भी आ जाएगी।